गाइज क्या आप भी अपने इस टाइप की खराब सी फोटो को एक क्लिक में, बस एक क्लिक में ऐसा एडिट करना चाहते हो तो भाई आज की इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना। ये देख पा रहे हो कि स्किन कितना मस्त यहाँ पे स्मूथ है, व्हाइट है एंड साथ ही साथ पूरा बैकग्राउंड कलर आप देख पा रहे हो कि कितना अच्छे से चेंज है एंड देख पा रहे हो कि पूरा फोटो बिल्कुल ही प्रोफेशनल लग रहा है। तो कुछ इस टाइप की गाइज आप भी अपनी फोटो को एडिट कर पाओगे सिर्फ एक क्लिक में स्नैपसीड ऐप का यूज करके। सो गाइज आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को, वीडियो को कंप्लीट देखिए, वीडियो में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है एंड एक एक चीजें मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया है। So without any further delay guys, let get started. हाँ तो गाइज ये फोटो हम अपनी गैलरी से सिलेक्ट कर लिए हैं। अब इस फोटो को आपको सिंपल से सेंड वाले बटन पे क्लिक करके स्नैपसीड ऐप के अंदर इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। तो ये रहा मेरे पास स्नैपसीड ऐप। गाइज मैंने फोटो को स्नैपसीड ऐप के अंदर ओपन कर लिया। अब आपको यहाँ टूल्स पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपको ट्यून इमेज को सिलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ आपको सबसे पहले एम्बियंस को कुछ इस तरीके से बढ़ा देना है। एम्बियंस बढ़ा देने के बाद आपको यहाँ हाईलाइट्स को थोड़ा सा कम कर लेना है, शेडोज को थोड़ा सा बढ़ा देंगे लगभग इतना एंड इसको सिंपल से डन कर लेना है। अभी फोटो देखोगे बिफोर, ये आफ्टर, आपकी फोटो ओवरऑल कुछ इस टाइप की लगेगी, ठीक है। अब आपको यहाँ से टूल्स पे, टूल्स वाले बटन पे क्लिक करना है एंड, uh, यहाँ से आपको दोबारा ट्यून इमेज पे चलना है एंड इसका सेचुरेशन इस बार आपको पूरा कम कर लेना है, ठीक है, एंड इसको डन करना है। अब आपको यहाँ से एडिट स्टार्ट पे चलना है, व्यू एडिट्स पे एंड, uh, अब आपको ट्यून इमेज को सिलेक्ट करना है, then इस पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। फोटो को जूम करना है कुछ इस तरीके से एंड इसे आपको सिर्फ अपने टी शर्ट पे इस तरीके से चला देना है, ठीक है। याद रहे आपको सिर्फ टी शर्ट पे इसको चलाना है कुछ इस तरीके से। तो गाइज ओवरऑल कुछ टी शर्ट पे इस तरीके से हम पूरा पेंट कर लेंगे ताकि पूरा टी शर्ट जो है ना ब्लैक हो जाए। आप देख पा रहे हो कि अभी का कलर मतलब उतना अच्छा नहीं लग रहा है और एडिट होने के बाद तो और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए गाइज हम टी शर्ट के कलर को ना पूरा ब्लैक कर दे रहे हैं। तो कुछ इस टाइप से गाइज आप अपने टी शर्ट के कलर को ब्लैक कर सकते हो। तो इसलिए गाइज मैंने सेचुरेशन को पूरा कम कर लिया, ठीक है। आप कुछ इस तरीके से चला लेना। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी से इसको अप्लाई कर रहा हूँ ताकि ज़्यादा टाइम ना लग सके एंड आपको मैं आगे की प्रोसेस भी बता पाऊँ, ठीक है। अगर कहीं आपका ओवर चल जाए, जैसे कि यहाँ पे चल गया है, तो इस चीज़ को आप सही कर सकते हो। यहाँ से आपको डाउन एरो को जीरो कर लेना है एंड ऐसे आपको चला लेना है। देख पा रहे हो ये रिप्लेस हो गया, ओके। तो कुछ इस टाइप से आपको करना है। यहाँ पे हम इसको हंड्रेड कर लेते हैं एंड इस तरीके से आपको पूरे टी शर्ट पे पेंट कर लेना है, ठीक है। तो गाइज मैं थोड़ा जल्दी जल्दी से पूरे टी शर्ट पे पेंट कर लेता हूँ।
हाँ तो गाइज इतना काम यहाँ पे खत्म हो गया एंड आप देख पा रहे हो फोटो बिफोर या आफ्टर, बिफोर या आफ्टर। आप देख पा रहे हो टी शर्ट पूरा ब्लैक हो चुका है। अब आपको सिंपल से डन कर लेना है। अभी आपको यहाँ से बैक करना है एंड यहाँ से आपको टूल्स वाले आइकॉन पे क्लिक करना है, ठीक है। अब आपको सेलेक्टिव पे क्लिक करना है कुछ इस तरीके से गाइज आपको अपने पूरे स्किन को सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पे आपको सेचुरेशन को कम कर लेना है। वैसे ही गाइज आपको अपने हैंड पे भी सिलेक्ट करना है एंड यहाँ भी सेचुरेशन को कम कर लेना है, ठीक है। तो इस वाले हैंड पे भी हम कर लेते हैं थोड़ा सा सेचुरेशन को कम एंड इसको डन कर लेंगे। तो गाइज अभी फोटो देखोगे आप बिफोर या आफ्टर, ओवरऑल फोटो कुछ इस टाइप की लग रही है। अभी आपको ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिखेगा बट आप देख पा रहे हो कलर में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस, सॉरी लाइट में काफ़ी ज़्यादा आपको डिफरेंस नजर आएगा, ठीक है। अब आपको सिंपल से इस शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक कर देना है एंड इस फोटो को आपको ऐड टू एलआर कर लेना है, ठीक है। यहाँ से ऐड टू एलआर कर लेंगे, ये फोटो हमारी लाइटरूम ऐप के अंदर ऐड हो गई, ठीक है। अभी हम लाइटरूम ऐप को करते हैं ओपन। तो गाइज मेरे पास ये रहा लाइटरूम ऐप, ऑल फोटोज़ पे आपको चलना है एंड गाइज आपको ये वाला प्रीसेट जो है ले लेना है। आप देख पा रहे हो ये वाला प्रीसेट, ये ब्लू एंड ब्राउन टोन का प्रीसेट है। इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से इसको इजीली डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले गाइज प्रीसेट को ओपन कर लेना है लाइटरूम ऐप के अंदर, आप डाउनलोड कर लीजिएगा एंड इस थ्री डॉट के आइकॉन पे क्लिक करना है एंड यहाँ से गाइज आपको कॉपी सेटिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। एंड इसकी सेटिंग को आपको कॉपी कर लेना है। अब आ जाना है अपनी फोटो के अंदर। ये देख पा रहे हो कि ये फोटो हमारा आ गया जो कि अभी हमने स्नैपसीड ऐप के अंदर से एडिट करके लाइटरूम ऐप के अंदर शेयर किया था। तो अब आपको इस थ्री डॉट के आइकॉन पे क्लिक करना है एंड नीचे आपको मिल जाएगी ये पेस्ट सेटिंग। तो जस्ट आपको पेस्ट सेटिंग पे क्लिक कर देना है। लेकिन आप देख पा रहे हो कि पेस्ट सेटिंग पे क्लिक करने के बाद भी हमारी फ़ोटो कितनी गंदी लग रही है भाई, मतलब अच्छी एडिट नहीं हुई। तो इस चीज़ को सही करने के लिए ना हमें मैनुअली कुछ एडिट करना होगा। बहुत लोग सोचते हैं ना कि पूरा प्रीसेट से ही सारा काम हो जाएगा, बट ऐसा कुछ नहीं होता भाई, आपको सीखना ही पड़ेगा। अब आपको चलना है यहाँ से कलर वाले टूल के अंदर। ये देख पा रहे हो कलर का टूल है, इसके अंदर आपको आ जाना है एंड सबसे पहले वाइब्रेंस को थोड़ा कम कर लेंगे ऐसे। एंड अब आपको चलना है मिक्स टूल में। मिक्स टूल में आ जाने के बाद आपको यहाँ से ये वाला कलर ऑरेंज कलर लेना है एंड इसकी ह्यू को आपको आगे की तरफ कर लेना है कुछ इस तरीके से। एंड अब रेड कलर लेना है एंड इसका सेचुरेशन कुछ इस तरीके से कम कर लेना है, ठीक है। अब देख पा रहे हो कि फोटो में कैसा कलर आ गया है, ये देख पा रहे हो फेस पे। तो इसका भी सेचुरेशन हम थोड़ा सा और कम कर लेंगे, लगभग यहाँ पे इतना। एंड देख पा रहे हो अभी फोटो बहुत ज़्यादा मस्त लगने लग गया। अब आपको यहाँ से येलो वाला कलर लेना है एंड इसकी ह्यू को आपको कुछ इस तरीके से राइट साइड की तरफ मतलब बढ़ा देना है, ठीक है। अब देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर कलर कितना है, मतलब अच्छा से आ गया। अब इस कलर को पॉप करने के लिए आपको सिंपल सेचुरेशन को कुछ इस तरीके से राइट साइड की तरफ कर लेना है, थोड़ा सा माइनस फोर्टी यहाँ पे बिल्कुल सही लग रहा है, मैं इसको इतना ही रहने देता हूँ, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहला काम आपको यहाँ इफेक्ट्स में चलना है, यहाँ क्लैरिटी को आपको कम कर लेना है, ठीक है, क्योंकि टेक्सचर ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो इसको हम इतना रहने देंगे। एंड देख पा रहे हो कि अभी फ़ोटो कुछ इस टाइप की लग रही है, लेकिन अभी हमें कलर के अंदर ही काम है। आपको सिंपल से यहाँ से टेम्प को लगभग यहाँ पे इतना रख लेना है, प्लस इलेवन रख लेना है। एंड, uh, दोबारा से चलेंगे मिक्स टूल के अंदर। एंड मिक्स टूल के अंदर आने के बाद यहाँ से आप देख पा रहे हो कि ये ग्रीन वाला कलर है, तो जैसे इसका सेचुरेशन बढ़ाओगे आपके पीछे वाले कलर का मतलब ये ब्लू कलर का भी सेचुरेशन बढ़ेगा एंड इसको कम करेंगे तो इसका भी सेचुरेशन कम होगा, ठीक है। तो ये हम अपने अनुसार सेट कर लेते हैं, इतना ज़्यादा बेटर लग रहा है तो मैं इसको इतना रहने देता हूँ। अब ये येलो वाला कलर देख लेना है, इसका भी सेचुरेशन आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे बिल्कुल सही लग रहा है, थोड़ा सा लुमिनेंस आपको कम करना है, यहाँ भी मैं कम कर देता हूँ, ठीक है। आप देख पा रहे हो इतना काम हमारा खत्म हो गया, ब्लू कलर का पूरा सेचुरेशन कम है एंड इन दोनों का तो कम ही है। अब आपको सिंपल से डन कर लेना है। अब आपको आना है इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर, यहाँ पर डी एच को देख पा रहे हो कितना ज़्यादा बढ़ा हुआ था तो इसको हम कम कर लेंगे एंड विग्नेट सही है, यहाँ पे इतना रख लेंगे माइनस सेवन। एंड अब आपको आना है डिटेल वाले टूल के अंदर, यहाँ आपको शार्पनिंग को बढ़ा लेना है कुछ इस तरीके से एंड यहाँ मास्किंग एंड नॉइज रिडक्शन, ये दोनों चीज़ आपको बढ़ा लेना है। एंड यहाँ कॉन्ट्रास्ट बढ़ा लेंगे, साथ ही साथ कलर का भी नॉइज रिडक्शन बढ़ा लेंगे, यहाँ कलर नॉइज रिडक्शन, ठीक है। अब गाइस आप देख पा रहे हो कि हमारा स्किन भी स्मूथ हो गया एंड नॉइज भी मतलब सारा कैंसिल हो गया, जितनी भी फोटो में नॉइज थी सारी कैंसिल हो गई। अब आपको इस ऑप्टिक्स वाले बटन पे क्लिक करना है एंड इन दोनों को आपको ऑन कर लेना है। देखो ये, ये दोनों को आपको ऑन कर लेना है। अब देख पा रहे हो कि ओवरऑल हमारी फोटो यहाँ पे एडिट हो गई, बिफोर या आफ्टर। तो देख पा रहे हो कि एक प्रीसेट के ही हेल्प से हमारी फोटो कितनी मस्त यहाँ पे एडिट हो गई। तो इस प्रीसेट का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से चेकआउट कीजिए एंड प्रीसेट को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। अब इस शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करना है, यहाँ सेव टू डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा आपको, सेव टू डिवाइस पे क्लिक करना है। ये फोटो आपकी गैलरी में ईजिली सेव हो जाएगी। एंड, uh, अगर आपको ये सब सीखना है कि बैकग्राउंड कैसे ब्लर करते हैं, लाइक बुके इफेक्ट कैसे डालते हैं, तो इन सब के ऊपर मैंने गाइज ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, तो वो वीडियो आप अच्छे से देख के सीख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी इतना लंबा हो गया, मैं नहीं चाहता कि ये वीडियो आधे घंटे का बने, तो इसलिए गाइज मैंने एक पार्ट में और डिवाइड करा है एंड पहले ही मैंने आपको बैकग्राउंड ब्लर करना सिखा दिया है, तो वो देख लीजिए वीडियो एंड आप अच्छे से सीख सकते हो। सो I hope guys आज का ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को कर लीजिए subscribe. So I will see in the next video guys, love you all, take care, bye bye.